हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम बनाएंगे सूजी का बहुत ही टेस्टी और हेल्दी तरह का बहुत ही चटपटा नाश्टा, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है, ये बाहर से थोड़ा क्रिश्पी और उसके बाद सॉफ्ट होता है, और इसके अंदर बहु को अच्छी लगे, तो मेरे वीडियो की नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, इससे जादे जादे शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, तो चले इससे बनानाम सुरू करते हैं, सबसे पहले एक ग्रैंडर जार ले लेंगे, अब हम इसमें डालेंगे फुल हैंड ओफ मिंट लीप, जिसे पुदीने का पत्ता बोलते हैं, और फुल हैंड ओफ कोरियंडर लीप, धनिया के पत्ते, और हम इसमें डालेंगे दो हरी मिर्च, तीखा, आप अपने स्वादनुसार डालें, आधे नीम्बू का रस इसमें हम डाल देंगे, और हम इस अब हम इसे एक बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे, इस चटनी का यूज हम अपने स्टफिंग बनाते वक्त यूज करेंगे, इसमें हमने पुदीना यूज किया है, तो जो हमारे स्टफिंग का फ्लेवर आता है, और जमाय नाश्टे का फ्लेवर होता है, वो बहुत ही अच अच्छी तरीके से गरम हो जाने देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक पिंच हींग, एक चमच, जीरा, और जीरे को अच्छी तरीके से थोड़ी देर कुक कर लेंगे, ये जीरा हमारा पग गया है, अब हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज का बारी कटा हुआ प्याज और इसे भी भून लेंगे इस प्याज को हम एकदम golden brown नहीं करना है श्रिप हलका transparent होने तक cook करना है इसे हम इसी तरीके से चलाते वे थोड़ी देर cook कर लेंगे ये प्याज हमारा हलका transparent हो गया है अब हम इसमें डालेंगे दो पिंच हल्दी और हल्दी को भी थोड़ी देर cook कर लेंगे जिससे की हल्दी का कच्चापन ना रह जाए ये प्याज और हल्दी हमारा हो गया है अब हम इसमें डालेंगे चार medium size के उबले mash के हुए आलू इसे हम प्याज के साथ अच्छी तरीके से mix करेंगे इसे हम इस तरीके से दबाते हुए mix करेंगे जिससे की इसमें बड़ा lumps न रह जाए ये देखे आलू हमारा अच्छी तरीके से mix हो गया इसमें कोई lumps नहीं है अब हम इसमें डालेंगे स्वादनुसार measurement में ये तीन चौथाई चमच है और हमने जो green chutney पुदीने की ready की थी उस chutney को इसमें mix कर देंगे हमें पूरी chutney इसमें डाल देनी है और इसे अच्छी तरीके से mix कर लेंगे चटनी को आलू में हमने अच्छी तरीके से mix कर दिया है अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई चमच पेपर पॉडर ये optional है बट इससे इसमें बहुत अच्छा flavor आता है तो आप इसे जरूर डालें अब हम इसे भी अच्छी तरीके से आलू के साथ mix कर लेंगे और इसे ल कर लेंगे जब तक आलू हमारा ठंडा होगा तब तक हम अपने नाश्टे के बाहर की covering की तयारी कर लेते हैं उसके लिए एक पैन को हम गैस पे रख देंगे फ्लेम को medium to high रखेंगे और इसमें हम डालेंगे दो कप पानी और थोड़ी सी नमक ये लगबख half tablespoon है और इसे पानी में हमारा अच्छी तरीके से उबाला गया है अब फ्लेम को हम एकदम लो कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे एक कप सूजी जिसे रवा या सेमुलीना भी बोलते हैं पानी और सूजी का ratio 2 raise to 1 होना चाहिए अब हम इसे अच्छी तरीके से mix कर लेंगे और इसे mix करते इसे वक्त इस बात का ध्यान रखें कि इसमें लंस ना पड़े तो फ्लेम को आप लो कर लें और फिर मिलाए इसे तो इसमें लंस नहीं पड़ेगा और अगर लंस पड़ भी जाते हैं तो कोई चिंता की बात नहीं है इसे बाद में हमें गूत ना है तो गूतते समय उसके हट जाएंगे बड़ आप कोशिश ही नहीं करिए कि इसे इसी वक्त मिलाते समय इसमें बिल्कुल भी लंस ना रहे इसे हमें तब तक ऐसे ही कुप करना है जब तक कि ये डोनफ फॉर्म होने लगे इसे हम इसी तरीके से चलाते हुए पकाएंगे ये देखिए लगबग दे हुए अब हमकी लेमन साइस की बॉल्स बनाके रड़ी कर लेंगे जिससे कि हमारे नाश्ते की सटफिंग करते वक्त हमें आसानी हो तो इस तरीके से चोटा पॉर्शन लेके इसे हाथ में लेके गोल-गोल शेप दे लेंगे यहां पर मैं इसे लेमन साइस का ये शेप दे र बना लेंगे यह हमने आलू की सारी बॉल्स बना के रेडी कर लिए और हमारी सूजी भी ठंडी हो गई है तो हम सूजी को अच्छी तरीके से गूत लेंगे सबसे पहले हाथों को और से ग्रीस कर लेंगे और इसे इस तरीके से करते हुए इसका एक अच्छा सा डो बना लेंग इसे अच्छी तरीके से गूत लेंगे, जितना अच्छे तरीके से सूजी को हम गूतेंगे, हमारा नाश्टा उतना अच्छा बनेगा, ये देखें, ये हमने डो बनाके रेडी कर लिया है, अब इसकी भी हम एक बॉल्स बना लेंगे, हमने आलू की lemon size की बॉल्स बनाई है, इस तरीके से portion लेके इसको गोल गोल हम बना लेंगे, और इसे गोल बनाने के बाद इस तरीके से हलका flat shape दे लेंगे, इसी तरीके से बाकी भी हम बनाके रेडी कर लेंगे, ये हमने नाश्टे की सारी outer layer बनाके रेडी कर लिया है, और stuffing के आलू भी बनाके रेडी कर लिया है अब सूजी का एक बॉल लेंगे और इस तरीके से अंगूठे की सायता से इसे थोड़ी बड़ा कर लेंगे जैसा कि आप वीडियो में देख रहा है इस तरीके से किनारों से अंगूठे पर प्रेस करते हुए और इसमें हम एक बॉल डालेंगे और इसे कवर कर देंगे इस तरीके से अब अंगुठे से स्टफिंग को प्रेस करते जाए और इसे दूसरे हाँ से उपर की तरफ मोड़ते जाए जिसे हम आलू का पराठा या गोबी का पराठा बरके उसे बन करते हैं उसी तरीके से इसे करना है, यह देखें, यह इस तरीके से हमने उपर तक बन कर लिया, अब हम इसे इस तरीके से फ्लैक टिक्की का शेप दे लेंगे, यह हमने एक नाश्टे बना के रेडी कर लिया, इसी तरीके से हम अपना बाकी बना के रेडी कर लेंगे, यह हमने अपने लगबग एक टेबल इस्पून इसे हमें डीप फ्राइए नहीं करना है यह तवे को अच्छी तरीके से चिकना कर लेंगे और यह अपनी टिक्कियां जो सूजी की टिक्कियां हमने त्यार किया है इसे तवे पर रख देंगे और मीडियम फ्लेम पे दोनो साइड से क्रिस्पी होने तक पकाएंगे यह लगबग दो मिनट बाद मैं इसे दूसरी साइड पलट दूँगी और अलटते पलटते वे दोनो साइड से एकदम क्रिस्पी होने तक इसे पका लेंगे आप इस नाश्टे को morning breakfast में या अपने बच्चों के lunch box में बना के दे सकते हैं यह बहुत ही tasty लगता है आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगा और घर में भी सबको बहुत पसंद आएगा यह देखिए यह हमारा दोनों साइट से एकदम crispy हो गया है यह हमारा नाश्टा बनके ready है मैं आपको पास से दिखाती हूँ कि इसकी outer layer कितनी crispy बनके आई है इसी तरीके से हम बाकी सारे नाश्टे को भी बना के ready कर लेंगे यह देखिए यह सूजी का हमारा tasty और crispy नाश्टा बनके ready है मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ कि यह बाहर से कितना crispy और अंदर से कितना soft है और इसे खाते वक जो मुँ में mint का flavor आता है वो बहुत ही yummy लगता है और इस नाश्टे की सबसे खास बात कि यह ठंडा होने के बाद भी बहुत tasty लगता है आप इस simple और tasty recipe को जरूर try करेगा अगर अब तक आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो नीचे लिखे subscribe बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को subscribe कर लें बगल में बने bell icon को जरूर प्रेस करें जिससे की मेरे आगे आने वाली वीडियो की notification आपको मिलती रहे हम फिर मिलेंगे एक नई easy and quick recipe के साथ तब तक के लिए बाए